हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग improvement के क्वेश्चन को एक्सप्लेन करेंगे और फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन सोमवार को मिलेगा और कल वोकैब का वीडियो मिलेगा, ठीक है। तो तैयार रहिए और अपने प्रिपरेशन को इस प्रकार इंप्रूव कर लीजिए कि इस पर स्टेनो के पोस्ट को लेकर आना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हैं। पहला क्वेश्चन है I can not put forth with this nasty fellow. Nasty fellow का मतलब होता है फ्रेंड्स घटिया विचार, ठीक है। ऑप्शन को देख लेते हैं हम लोग, put up, put in, put out, no improvement. तो देखिए पुट अप, पुट अप का मतलब होता है फ्रेंड्स खड़ा करना, खंभा वगैरह को हम लोग खड़ा करते हैं तो पुट अप का यूज होता है। पुट इन, पुट इन का मतलब होता है किसी काम में लगे रहना, ठीक है। पुट आउट बराबर होता है ब्लो आउट, और ब्लो आउट आप लोग को बचा बता चुके हैं कि ब्लो आउट का मतलब होता है बुझाना होता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए पुट फोर्थ है, पुट फोर्थ का मतलब होता है उत्पन्न करना, ठीक है, उत्पन्न करना। और यदि हम लोग पुट के साथ पुट अप, यहाँ पर देखिए क्या है, बीथ है, तो पुट अप बीथ एक साथ रहेगा तो इसका मतलब होता है सहन करना या तो बर्दाश्त करना। तो देखिए सेंटेंस को देखिए, I can not put up with, ठीक है, ये वाला पहला ऑप्शन हम लोग यहाँ पर पुट कर रहे हैं। तो put up with this nasty fellow मतलब मैं इस प्रकार के घटिया विचार को सहन नहीं कर सकता हूँ या बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ, तो मेरा आंसर डेफिनेटली यहाँ पर ये होगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, he grabbed the man from the overcoat and pulled him away from Ritu. Option है ऑफ, बाई, इन और नो improvement. क्या आना चाहिए, देखिए पहले तो देख लेना कि यहाँ पर इंप्रूव करना, चूंकि यहाँ पर फॉन्ट दूसरा है तो यहाँ पर इंप्रूव करना है। तो देखिए एक बात आपको याद रखनी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लीजिएगा, ठीक है, कि पोशाक, रंग, पद प्रतिष्ठा, ठीक है, पद प्रतिष्ठा, विषय वस्तु, विषय वस्तु, ठीक है, प्राकृतिक घटना, प्राकृतिक घटना के पहले फ्रेंड्स इन का यूज होता है। किसका यूज होता है, इन का यूज होता है। देखिए यहाँ पर क्या है, ओवरकोट। ओवरकोट का मतलब क्या होता है, जो सर्दी में हम लोग मोटा मोटा कोट पहनते हैं ना, उसको क्या कहते हैं, ओवरकोट। तो ये देखिए यहाँ पर पोशाक है, ओवरकोट एक प्रकार का क्या पोशाक है, तो इसके पहले फ्रॉम का नहीं बल्कि किसका यूज करना है, इन का यूज करना। तो मेरा आंसर यहाँ पर कौन होगा, सी होगा, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, the child jumped with delight on seeing the joker at the circuit circus, ठीक है। ऑप्शन है रफियर, क्लॉन, डर्ड और नो improvement. क्या होना चाहिए फ्रेंड्स, तो देखिए ये जो यहाँ पर क्लॉन और जोकर, ये दोनों में हम लोग को ध्यान से देखना है। और ये जो रफियन है, रफियन का मतलब होता है बदमाश, ठीक है, और ये डर्ड है, इसका मतलब होता है असफल व्यक्ति। और क्लॉन और जोकर एक प्रकार का एक, इसको हम लोग साइनो भी बोल सकते हैं, मतलब दोनों का अर्थ एक तरह का हंसाने वाला होता है, लेकिन यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं। तो ये जो फ्रेंड्स है, क्लॉन है, क्लॉन का मतलब होता है बड़े बड़े, मतलब जो टीवी हो गया और बड़ा बड़ा सर्कस हो गया, वहाँ पर जो परफॉर्मेंस करता है कॉमेडियन के रूप में, उसको हम लोग कहते हैं क्लॉन। और ये जोकर जो है, जो नॉर्मली जोक बोल, जोक बोलते हैं, हंसाते हैं, और इस प्रकार मतलब इस प्रकार हंसाता है कि हम लोग को इरिटेट भी कर देता है, ठीक है, मतलब एनवाय भी कर देता है। मतलब ये अगर सिंपल भाषा में बोल सकें तो हम लोग जोकर को एक छोटा मोटा कॉमेडियन भी बोल सकते हैं जो कि गाँव में मिलता है, ठीक है, दोस्तों वोस्त वगैरह, मतलब जो कि एक प्रकार का छोटा हो, ठीक है, जो कि जोक बोलता हो, एनवाय करता हो, एक तरह से एनवाय करेगा, ठीक है, तो उसको हम लोग जोकर कहेंगे। लेकिन जो बड़ा रहेगा, परफॉर्मर रहेगा, उसको क्या कहते हैं, क्लोन कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या है, सर्कस है ना, तो मेरा आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्लोन हो जाएगा। ओके, चौथा क्वेश्चन देखिए, the members attending the meetings were men on powerful positions high in the councils of their respective governments, ठीक है, ऑप्शन है ऑफ, विथ, इन और नो करेक्शन रिक्वायर्ड, यानी नो improvement, ठीक है। तो हम लोग को इम्प्रूव देखिए कहाँ पर करना है, यहाँ पर करना है, चूँकि इसका फॉन्ट दूसरा है ऑन। तो देखिए आपको अभी बताएं कि पोशाक हो, रंग हो, पद प्रतिष्ठा हो, ठीक है, तो पावरफुल पोजीशन है यहाँ पर, तो पद प्रतिष्ठा की बात आ रही है, तो पद प्रतिष्ठा आएगा तो उसके पहले किसका यूज करते हैं, इन का यूज करते हैं। तो मेरा आंसर यहाँ पर डेफिनेटली सी होगा, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, I often see him dancing the top, ठीक है, क्या यहाँ पर आ रही है कि I often see him मतलब मैं उसे प्रायः देखता हूँ, क्या देखते हैं तो टॉप मतलब डांसिंग द टॉप, इसका मतलब यहाँ पर अर्थ क्या आ रहा है ना कि नट लट्टू नचाते हुए देखते हैं, ठीक है। तो डांसिंग द टॉप नहीं होता, स्पाइनिंग द टॉप होता है, इसका मतलब होता है नट लट्टू नचाना, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक कंसेप्ट और है, सी हिम डांसिंग, ये आया कहाँ से, तो देखिए आपको शायद पाँच छः वीडियो पहले दिखाए, उसमें बताए थे कि see, look, watch, notice, observe, observe, उसके बाद फाइंड, ठीक है, उसके बाद friends me, us, you, him, ठीक है, देम, या तो नाउन का यूज होता है और उसके बाद भी फोर का यूज होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आपको हम अंडरलाइन कर दिए थे, क्योंकि इसको बताना होगा। देखिए यहाँ पर सी है, सी के बाद क्या है, हिम है, देखिए यहाँ पर हिम लिखे थे, हिम, और उसके बाद क्या है, भी फोर है, ठीक है। तो यहाँ पर भी फोर के रूप में डांसिंग नहीं बल्कि क्या आना चाहिए, स्पाइनिंग, जिसका मतलब होता है स्पाइनिंग द टॉप का मतलब होता है लट्टू नचाना, ओके। तो यहाँ पर आंसर कौन होगा, डी होगा, ठीक है। छठा question, let us buy a new sari with the annual bonus can be, ठीक है। यहाँ पर क्या करनी है, यहाँ पर क्वेश्चन टैग बनाना है, ठीक है। तो देखिए जो let us plus V one, इसका क्वेश्चन टैग जो होता है friends shall be, shall be या तो सेंट बी, ठीक है, सेंट बी होता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए let us, उसके बाद वी वन है, है कि नहीं, लेट है, उसके बाद अस है, उसके बाद बाई we one है। तो इसका हम लोग का जो क्वेश्चन टैग होगा या तो शैल बी या तो सेंट बी, तो है भी नहीं, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं, सिर्फ कहाँ पर है, शैल बी में है। तो मेरा आंसर यहाँ पर कौन होगा, सी होगा। ठीक, एक चीज़ और ध्यान रखिए, एक स्ट्रक्चर यहाँ से एक चीज़ बता देते हैं, let us by. तो देखिए यहाँ पर लेट या तो मेक हो सकता है, या तो बीड, या तो हेल्प। ओके, उसके बाद फ्रेंड्स ऑब्जेक्टिव केस, ठीक, और उसके बाद we one का यूज होता है। देखिए यहाँ पर लेट है, उसके बाद अस, उसके बाद we one है। ओके, ये सब ध्यान रखनी, ठीक है। चलिए सातवां देखिए क्वेश्चन है, what is the time in your watch. Improve करना है यहाँ पर इन को, ऑप्शन है on, by, from, no improvement. ठीक, तो फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल चीज़ है इसमें कि घड़ी के पहले बाई का यूज होता है हमेशा, बाई your watch, ठीक है, हमेशा होगा, ये गांठ मान लेनी है कि बाई your watch यानी वॉच के पहले बाई का यूज होना है ऑलवेज। ओके, तो यहाँ पर मेरा आंसर डेफिनेटली बी होगा। ठीक है, they probably would have caught up the truck by now. ठीक है, इंप्रूव करने है यहाँ पर देखिए वुड हैव काउट में ऑप्शन है will catch, shall have caught, must have caught और नो improvement. क्या होना चाहिए, देखिए ध्यान रखिए, will, shall, would, ठीक है, can, could, ought to, O U G H T, ought to और नीड नो, नीड नो के बाद फ्रेंड्स दो तरह की बात आएगी, यहाँ पर we one भी हो सकता है, उसके बाद have plus we three भी हो सकता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या है, वुड है, वुड के बाद हैव है, उसके बाद क्या है, कॉट we three है, तो कोई improvement यहाँ पर नहीं है, यानी यहाँ पर नो improvement मेरा आंसर हो जाएगा। ओके, नौवां question, he plays cricket and tennis also. ठीक है, हम लोग को इम्प्रूव करना है यहाँ पर ऑल्सो, ऑप्शन है both, beside, to, no improvement. क्या होना चाहिए, तो देखिए ऑल्सो और ऑल्सो का हम लोग देख लेते हैं कि क्या क्या कहाँ यूज होता है। देखिए ऑल्सो का मतलब होता है फ्रेंड्स भी, जो कि टू भी लिख सकते हैं, टू का मतलब भी होता है, और इसका मतलब एक चीज़ और एज बेल भी होता है, तीनों का मतलब होता है भी। ओके, यूज कहाँ कहाँ करते हैं, देखिए ऑल्सो का यूज हम लोग मेन वर्ब के पहले करते हैं। ओके, टू का यूज हम लोग वाक्य के अंत में या सब्जेक्ट के तुरंत बाद करते हैं।
ओके, और एज वेल का यूज हम लोग हमेशा वाक्य के अंत में करते हैं, तो इस क्वेश्चन में एज वेल तो है कहीं नहीं, ठीक है, यानी सेंटेंस के वाक्य के अंत में यूज होना चाहिए तो किसका होना चाहिए, टू का यूज होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि ऑल्सो का यूज हम लोग मेन वर्ब के पहले करते हैं, तो यहाँ पर ऑल्सो का यूज नहीं होगा, बल्कि किसका होगा, टू का यूज होगा, ठीक है। तो क्लियर, आंसर सी होगा। दसवां क्वेश्चन देखिए, it is time the six year old is learning how to read and write, ठीक है, क्या होना चाहिए, तो ये तो आप लोग जानते होंगे कि it is time, it is high time, it is about time, it is proper time, ठीक है, चार चीज़ बताएं। उसके बाद friends subject plus V two का यूज होता है। ओके, तो देखिए यहाँ पर इट इज टाइम है, ठीक है, it is time, it is high time, it is about, कोई भी एक होना चाहिए। उसके बाद सब्जेक्ट होना चाहिए, उसके बाद क्या होना चाहिए, वी टू होना चाहिए, ठीक है। तो वी टू कौन है, सिर्फ वी टू इसमें है, यहाँ पर डायरेक्ट वी टू यहाँ पर है, तो आंसर मेरा यहाँ पर कौन होगा, बी होगा, लर्न होगा। इसके साथ साथ और भी इसमें एक चीज़ दिखाई दे रहा है हम लोग को, यहाँ पर देखिए learn, learning how to read and write. तो फ्रेंड्स ये स्ट्रक्चर एक चीज़ याद रखनी है कि learn, L E A R learn, उसके बाद नो, उसके बाद बाउंडर, ठीक है, उसके बाद हाउ या तो भाट या तो भाई, ओके, उसके बाद टू प्लस वी वन होता है, स्ट्रक्चर है। देखिए यहाँ पर लर्न है, उसके बाद क्या है, हाउ है, उसके बाद क्या है, टू है, उसके बाद क्या है, वी वन है। तो ये स्ट्रक्चर को, इस स्ट्रक्चर को याद रखें ताकि हम लोग को इधर में भी काम कर सके, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट करते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। ओके फ्रेंड्स, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।